हाई गाईज वेलकम बैक तो मैं चैनल दिस इस मी यौज सुश्मिता है न आप देख रहे हैं ट्रेंड विद मिस्स भॉमिक तो गाईज यहां मैं हूँ और यह थोड़ा सो हलमिट दिख रहा था आपको वो मेरे हजबन है और हम दोनों आज जा रहे हैं निर्माहल एक्सप्लोर करने तो गाईज अगर आपको नहीं पता है कि निर्माहल कहा है तो मैं आपको बता देती हूँ अगर तला में निर्माहल यह एक टूरिस्ट प्लेस है गाईज तो यहां हम आज एक्स्प्लोर करने जा रहे हैं तो आप जैसा कि देखी सकते हैं वेदर बहुत अच्छा है रस्ता बहुत अच्छा है ओवियसली गाईज बहुती सुंदर व्यू है गाईज दोनों साइड पेड़ है बहुती है मुझे बहुत मजा आ रहा है या सो गाईज तो निर्महल जाने के लिए आपको जो भी रूट लेना और कैसे पहुंचना है कैसे जाना है वो सब आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी तो गाईज अगर आप पहली बार अगरतला पे आए हो और आपको निर्महल घ होम टाउन है जो सबकी आपको पता है तो मैं अपने होम टाउन पर हूँ तो इसलिए हम बाइक से जा रहे हैं तो अगर आप यहां पर घूमने आए हैं तो आप गाड़ी भी ले सकते हैं यह आपकी खुद की चॉइस होगी आप अपने कन्वीनियंस के हिसाब से अराम से ज पहले अगर तला से कोई भी गाड़ी लेनी होगी तो उससे आप नौर्थ की तरफ जाओगे तो नौर्थ की तरफ जाते समय आपको विश्राम गंच बजार मिलेगा ठीक है विश्राम गंच बजार तो वहां से आपको राइट की तरफ मुनना है और राइट जाके आपको म मेलागर वाले जो सीधा रस्ता है उसी रोड पे हैं बड़े वाले रस्ते पे तो ये रस्ता आपको सीधा आपके डेस्टिनेशन पे ही ले जाएगा ठीक है आपको आपके डेस्टिनेशन पे ले जाएगा तो आप अराम से इस रोड से जा सकते हो और रोड भी बहुत दोनों साइड ग्रीनरी है और बीच में सरक्ता है तो ऐसे एक्स्प्लोर करना में तो मज़ा ही कुछ अलग है गाइस तो गाइस यहां मैं और मेरे हजबन जा रहे हैं मुझे और मेरे हजबन दोनों को ही घूमना बहुत पसंद है तो हम लोगों ने आज डिसाइड किया कि चलो निर्माल गूम लेते हैं तो इसलिए हम जा रहे हैं गाइस ठिक है तो जैसा कि आप रास्ता देखी सकते हैं कितना सुन्दर वियू है गाइस दोनों साइड कितनी ग्रीनरी है या मुझे बहुत मज़ा रहा है ठीक है एंड गाइस चलो देखते हैं कि हम लोगों को यहां पहुँचने में कितना टाइम लगा या तो मैं आपको बता दू कि हम लोगों को यहां पहुचने में एक घंटा और 40 मिनिट अराम से लग गया था ठीक है तो ऐसे हम जा रहें और यहां गाइस यहां थोड़ा सा दूर तो है बट इस ओके यह लॉंग ड्राइब के हिसाब से भी हो जाएगा गाइस मुझे तो बहुत मज़ा आया यहां मेरे हजबन की बैंड बज गई थी क्योंकि उन्होंने पूरा एक घंटा 40 मिनिट बाइक चलाया ठीक है तो ऐसे हम जा रहे हैं गाइस मैं यहां पीछे बैट के राइ pillow का मज़ा ले रही हैं और मेरे भी हजबन बिचारे बाइक चला रहे हैं और यहां आप देख सेथे थोड़ी सी clipping है मैं यहां पर बहुत मज़े कर रहे हुँ है यहां पर बैटके थोड़े से मुह बना रही हूं यहां फाइन ओके ओल्रेडी हम लोग जस पहुँचने वाले गाईज तो जोक सब पाट अब हम आद से ज्यादर रस्ता हमने कवर कर लिया है अब हम पहुँचने वाले तो या गाइस तो देखते हैं कि निर्माल क्या है और निर्माल क्यों फेमेस है और यह टूरिस्ट प्लेस भी है गाई यहां आप जाधा तर लोग यहां वेडिंग शूट पे प्री वेडिंग, पोस्ट, वेडिंग, मेटरनिटी, शूट, एवरेटिंग, इन सब के लिए आते हैं शूट के लिए बहुत बहुत सुन्दर जगा है यहां तो यहां मेरे से एक छोटी सी क्लिप मिस हो गई है कि यहां पहुंचने के बाद हम लोगों को 10 रुपे का टिकेट लेना पड़ता है और यह ज़सा कि आप जानते हैं यह लेक के बीचों बीच है तो यहां जाने के लिए बोट से जाना होता है हमें तो यहां गाइज हम पहुंच चुके हैं वाव वाव अट टा सीनरी गाइज गाइज किन यू सी दिस वाइट का कॉंबिनेशन कितना रॉयल लुक दे रहा है कितना सुन्दर है तो गाइज हां हमें बोटिंग से जाना होता है तो बोटिंग के लिए हमें 40 रुपीज एक्स्ट्रा देना है और 10 रुपीज आपका पार्किंग और यह सब है तो ऐसा है यहां एक कुवा जलसा बना हुआ है जिसमें लोगोंने कॉइन डाला है पता नहीं चाहिए से इसमें पानी हुआ होगा पहले होता होगा और गाइज वेदर आप देखी सकते हो कितना सुन्दल लग रहा है बाहर एक्चुली यह सारे जगे पे पुरा पानी पानी है हम लोग यहां बोट से आए हैं तो ऐसा है गाइज और निर्महल के बारे में यही सब बोलते हैं यही सच है कि जो हमारे महराजा जो हमारे किंग है महराजा वीर विक्रम की शोर मानिक्या जी उन्हें ने यह जो वंड़फुल पैलिस बनाया है रॉयल पैलिस बनवाया था तो यहां वो समर की टाइम पे अराम करने आया करते थे ठीक है तो यहां पे बहुत सारे रूम्स बने वे गाईस और यह जो जो निरमहल है यह बना हुआ है रुद्रो शागर रुद्रो सागर एक लेक है उसके बीचो बीच बना हुआ है तो इसलिए इतना ठंडी हवा रहती है अमेशा धूप जितनी भी हो मगर आपको गर्मी नहीं लगेगी ठीक है बहुती सुन्दर प्लेस है यहां आप देख सकते हैं कितने सारे बहुत सारे रूम्स हैं पुरा खुला है खुला हुआ है तो इसलिए अराम से पुरा हवा और धूप पास होता है तो गाइज यह देखिए लेक मैं आपको दिखा रही हूँ अभी जिस लेक को पार करके हम आए हैं एक्चुली जब राजा महराजाओं के टाइम पे यह लेक पुरा भरा हुआ था अभी तो यह थोड़ा सूख सा गया है बट फिर भी यहां आने के लिए हमें बोटिंग से ही आना पड़ता है ठीक है और यह मेरे हजबन जा रहे है आगे-आगे हमारे ओके तो गाइज यहां आप अर्नाम से फोटो शूट के लिए बहुत अच्छी जगा है यह आप देख सकते हैं लोग आ रहे हैं यहां से वो देखिए बोट खड़ी है ठीक है बोट से हम आए हैं और यहां गाइज इसके अंदर निर्माहल के अंदर बहुत से रूम है बहुत से रूम है लाइक बात रूम भी है मैं आपको आगे वीडियो में दिखाऊंगी बहुत सारे अलग अलग रूम बनाये हैं उन्हें राजा ने यह जो आप देख रहे हैं यह पहले खुला हुआ गरता था यह टावर टाइप है बट इसके उपर से ऐसा सुना गया है कि किसी ने सुसाइड किया था तो उसके बाद से यह बन कर दिया गया है या अब हम पुरा में जो नीर महल के अंदर पुरा आ चुके हैं यह देखिए यह रूम है I think यह डान्स रूम था तो हाँ यह है यह है घाट जहाँ पहले पहले के टाइम पे नाव वगेरा रुका करती थी यहां आजाईए मेरे साथ देखिए गाइस कितना सुन्दर एंड नैच्रल व्यू है आन गाइस आपको मैं बाहर का व्यू भी एक बर यह देखिए बेडरूम है जो आपने देखा होगा भी वीडियो में देखा वो वेडरूम है और बेडरूम के बाहर बालकनी है और अच्छा कितना सुन्दर व्यू आ रहा है गाइस और हवा तो माशालला क्या ही बोलूम है तो यह है जब हम बाहर से बाहर से अंदर एंटर करते तो यह बाहर का सीन है मीन से यहां पूरा ग्रीनरी है प्लांस लगे वे हैं यह बहुत सारे रूम्स बने वे अंदर लाइक बैडरूम डांस रूम काउंसल रूम और उसके बाद यह यह रूम था शायद से गाइस वो मीटिंग का तो आईए चलते हैं नेक्स डूम में देखते हैं आगे और क्या क्या है या तो या गाइज यह है बात रूम ठीक है यह बात रूम है बट मुझे नहीं पता हो कि कैसे वो लोग यूज किया करते थे क्योंकि यहां पर जस्ट शेल्फ लगे वे हैं बाट पानी का कुछ ऐसा दिख तो नहीं रहे मुझे मगर यह बात रूम था राजा महाराजा उन्हें यही बात रूम बनवाया था यह और हम अभी आ चुके बाहर और यह देख लिजे गाइस कितना सुन्दर इसका व्यू है जो भी इसके गेट्स एंड विंडोस बने हुए हैं जो कॉरिडोर्स एंड कॉरिडोर्स है सारे में कितना सुन्दर डिजाइन है गाइस बहुत सुन्दर लगता है और यहां पर हम पहुँच गए हैं दूसरे रूम में और यह आई थिंग काउंसल रूम था तो यह अभी हम बाहर है गाइस बाहर में भी बहुत सी अच्छी अच्छी प्लांट्स हैं पेड़ हैं जो अभी तक अच्छी से हैं गाइस बहुत ही मजाया बहुत ही नैच्रल व्यू था सब कुछ देखके तो यह था गाइस निरमाहल का टूर यह नमाओ है आपको 40 नहीं वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो बेल बटन को हिट कर देना शेर कर देना लाइक कर देना और कमेंट्स भी करना आन गाइस आप मुझे फॉलो भी कर सकते हो इंस्ट्राग्राम पे अच्छी अपडेट्स के लिए थैंक्यू बाइ